स्पाइक का आता हुआ नजर आ रहा है उसमें हम देख रहे हैं भारत फोज जो कल काफी पिटा था इनफाइक कल आपको याद होगा तमाम कल्यानी ग्रूप स्टॉक्स में मुनाफ़ वसूली थी जा है वो कल्यानी स्टील हो या BF Utilities जैसे भारत फोज जैसे अकाउंटर भी आज कल काफी पिटा था एक पुलबैक और सौट साता हुआ भारत फोज पर आपकी क्या राय रहे गिया वनाज कंस्ट्रिंग ये काउंटर वो दिफेंस प्ले पर ऐसे पहले काफी भाग चुका है अब करेंट लेवल्स पर जो 11.35, 38 के आसपास है इन फाइक 11.40 पर आ गया काउंटर क्या करें? नहीं थिंक हरशदा लंबी योदी के लिए अभी भी बारत फोज डेफिनेटली अट्रेक्टिव लग रहा है इन थिंक रिस्क रिवार्ड काफी बहतर है अगर हम FY16 और FY17 के अर्निंग्स की ग्रोथ की बात करें और क्लिरली जिस परकार का डोमेस्टिक सीवी मार्केट में ग्रोथ दिख रहा है क्लिरली बारत फोज एक बड़ा कंपोनेंट प्लियर है सारे कमर्शल वेकल प्लियर्स के लिए इन फाक्ट कल जो फॉल करने का रीजन था वो ये था कि ग्लोबल मार्केट में जो क्लास एट ट्रक्स जो होती है यहां पर लगातार तीसरे मैने तक इनके सेल्स ग्रोथ में इनको नेगेटिव ग्रोथ दिख रहा था करीबन यूएस के मार्केट में तो आगे का रस्ता तभी इंप्रूव होगा जब ग्लोबली इस सेग्मेंट में थोड़ी सी पॉजिटिव ग्रोथ देखने को मिले डोमेस्टिक मार्केट में डेफिनिटल है तो आई तिंग आठ नौ परसेंट चला है ये शेर और तीन गुना वॉल्यूब है कुछ शेर जो चुड़ाएं है प्लेज के प्रमोटर्स ने उसकी वज़े से कॉट्फिटर्स बना है क्या आपको लगता है मौका प्रदीब यहां पे भी मेरे खाल से डेफिनिटली इनका विजनस मॉडल काफी अट्रक्टिव है इन फैक्ट क्लियरली इसमें काफी बड़े एचनाइस भी इन्वेस्ट कर चुके हैं लेकिन जब तक ऑपरेटिंग लेवल पे और कैश फ्लोस पे हमको कोई बड़ा इंप्रूमेंट देखने को नहीं मिलता है तब तक यह कंसेट स्टॉक है इसमें टाइम होराइजन थोड़ा लंबा रखना ही बहतर रहेगा क्योंकि हमने आलवेस देखा है कि कोई भी पॉजिटिव नियूज या नेगेटिव नियूज इसमें आती है तो शेर में वोलिटिलिटी काफी बढ़ती है अगर इसमें एक रेली बड़ा पैसा बनाना है तो मेरे कहाल से एक साल, देड़ साल या दो साल का व्यू रखना जरूरी है क्योंकि अभी भी कैसीनों का बिजनस जो है इनका गोवा का वो पूरी तरह से प्ले आउट नहीं हो चुका है क्योंकि अभी आपसाइड आएगी ऐसा नहीं लग रहे है ओकी यह है फिल्हाल राय डेल्टा कॉप पर